जय हिंद दोस्तों, UPSC हिंदी में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। ये हम लोग एक वीडियो सीरीज की श्रृंखला ले आ रहे थे जिसमें सब्जेक्ट वाइज सोर्स क्या हम लोग रखेंगे उस पर हम लोग चर्चा कर रहे थे, ठीक है। तो आज का जो वीडियो होने वाला है, जैसे इतिहास का हो चुका था, आज का जो वीडियो है ये बेसिकली इकोनॉमिक्स या अर्थव्यवस्था में आप क्या सोर्स रखेंगे और कैसे इसको कंप्लीट करना है इस पर चर्चा करते हैं, ठीक है। सबसे बड़ी बात यह है कि आपको ये ध्यान रखना है कि आपके पास ये सिलेबस ऐसा होना चाहिए, ठीक है। सिलेबस आपके मेज पर होना चाहिए ताकि इकोनॉमिक्स को ही आपको अगर समझना रहे, जैसे अगर जीएस पेपर थ्री की बात करें तो जीएस पेपर थ्री में क्या क्या आता है, साइंस एंड टेक, इकोनॉमिक्स, अर्थव्यवस्था, साइंस एंड टेक, पर्यावरण, आंतरिक सुरक्षा, आपदा प्रबंधन, तो ये इसके सब पार्ट हैं, लेकिन अर्थव्यवस्था इसका मेन पार्ट है, ठीक है। तो ऐसे ही जब आप प्री में देखेंगे तो प्री में केवल क्या आता है, इकोनॉमिक्स, और वो भी इकोनॉमिक्स कैसा पूछता है, अगर आप पीवाईक्यू के क्वेश्चन देखिए तो वो इकोनॉमिक कैसे रहते हैं, वो बेसिकली करंट से रिलेटेड रहते हैं, ठीक है। तो अगर हम बात करें अर्थव्यवस्था के सोर्स की, तो सबसे बेसिक सोर्स जो आपका होने वाला है वो नाइन्थ, टेंथ और इलेवंथ की एनसीईआरटी होने वाली है, ठीक है। नाइन्थ, टेंथ और इलेवंथ की क्यों, ट्वेल्थ की क्यों नहीं, तो इस पर भी हम लोग बात करते हैं। नाइन्थ की जब आप एनसीईआरटी पढ़ोगे तो नाइन्थ की एनसीईआरटी आपको ग्रामीण अर्थव्यवस्था में क्या-क्या, अ, मतलब ग्रामीण अर्थव्यवस्था, एक गांव की अर्थव्यवस्था कैसी होती है। टेंथ की एनसीईआरटी पढ़ोगे तो एक शहर की अर्थव्यवस्था कैसी होती है। तो बेसिकली अर्थव्यवस्था के माइक्रो और मैक्रो टॉपिक्स आपको वहाँ पे मतलब बड़े फॉर्म में, ठीक है, जैसे आपके घर की अर्थव्यवस्था से लेकर के आपके गांव की अर्थव्यवस्था और गांव की अर्थव्यवस्था से लेकर के आपके शहर की अर्थव्यवस्था तक वो जोड़ती है। अर्थव्यवस्था के क्या-क्या, अ, सब प्रोडक्ट होते हैं वो आपको वहाँ पे पहली बार जानने को मिलेगा। तो नाइन्थ और टेंथ की एनसीईआरटी इसके लिए बहुत ज़रूरी है। बात करें अगर हम लोग इलेवेंथ की एनसीईआरटी की, तो इलेवेंथ की एनसीईआरटी भारतीय अर्थव्यवस्था का विकास, ठीक है, या भारतीय अर्थव्यवस्था की समझ, ये आपको बताएगी कि आज़ादी के बाद और आज़ादी के पहले कौन कौन से ऐसे फैक्टर्स थे कि आज हमारी जो अर्थव्यवस्था है उसका, आ, मतलब जो कौन, मतलब जो अब अभी तक का जो डेवलपमेंट है उसके पीछे कौन कौन से फैक्टर्स, वो कारक उस पर लगे, ठीक है। तो यानी कि economy का क्या प्रभाव पड़ा, भूगोल का अर्थव्यवस्था पे क्या प्रभाव पड़ा, समाज का अर्थव्यवस्था पे क्या प्रभाव पड़ा, पॉलिसी का अर्थव्यवस्था पे क्या प्रभाव पड़ा और पॉलिटी का अर्थव्यवस्था पे क्या प्रभाव पड़ा। तो अर्थव्यवस्था केवल अपने आप में एक सब्जेक्ट ना होकर के बहुत विषयों से संबंधित सब्जेक्ट है, ठीक है। जैसे इतिहास, अगर आपका इतिहास गुलामों वाला इतिहास है, अगर हम आप किसी देश के गुलाम हैं तो आप क्या बन जाएंगे, किसी देश को पूर्ति, आ, क्या नाम है, आ, कच्चे माल आपूर्ति करने वाले देश बन जाएंगे, ठीक है। लेकिन अगर आपका, अगर आपका देश जो है, तो उदाहरण के तौर पे भारत, लेकिन अगर आपका देश दूसरों पर राज करने वाला देश है तो आप क्या बन जाएंगे, एक बहुत बड़े उत्पादक बन जाएंगे, जैसे कि इंग्लैंड, ठीक है, एक बहुत बड़े उत्पादक बन जाएंगे जैसे कि इंग्लैंड। तो ऐसे ही पॉलिटी का क्या उपयोग पड़ता है अर्थव्यवस्था पे, बेसिकली जैसे अभी आपने देखा होगा अभी वर्ल्ड वार चल रहा है, तो इंटरनेशनल रिलेशन, ठीक है, जीएस पेपर थ्री में एक ये भी आता है इंटरनेशनल रिलेशन भी, तो सॉरी जीएस पेपर टू में, तो इंटरनेशनल रिलेशन का क्या प्रभाव पड़ रहा है आपकी economy पे, ठीक है। जैसे वर्ल्ड वार हुआ, तेल, कच्चे तेल की कीमत बढ़ गई, आपके देश के क्या प्रभाव पड़ रहा है, कच्चे तेल के कारण जो जो उत्पाद आप एक जगह से दूसरे जगह ले जाते हैं वो ले जाना महँगा हो गया। फैक्ट्रीज़ में जो जहाँ पे ये उत्पाद काम में लाए जाते हैं वो महँगे हो गए। तो ओवरऑल किस पे इम्पैक्ट पड़ा? एज अ कंज्यूमर हम लोग पे इम्पैक्ट पड़ा, ठीक है। ऐसे ही पॉलिटी का, ठीक है, राजनीतिक व्यवस्था या राजनीति का क्या असर पड़ता है, जैसे फेडरल रिजर्व ने अपनी ब्याज दरों में कमी की तो भारत में इन्वेस्टमेंट पे उसका क्या प्रभाव पड़ा। तो आप जब देखेंगे प्रीलिम्स में और मेंस में जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो basically basic understanding, conceptual clarity और सिलेबस से लिंकिंग करके क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, ठीक है। तो जब आप एनसीईआरटी पढ़ते हो नाइन्थ की, टेंथ की, इलेवेंथ की, तो आपका न केवल बेसिक अंडरस्टैंडिंग क्लियर होता है बल्कि कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी क्लियर होती है और सिलेबस से अंडर लिंकिंग भी करना आप सीख जाते हो, ठीक है। तो एनसीईआरटी पढ़ के ख़त्म कर ली, ये हो गया स्टेप वन। इसके बाद आपको क्या करना है, एनसीईआरटी के पीछे जो क्वेश्चंस दिए गए हैं एमसीक्यू या उत्तर लिखने वाले सब्जेक्टिव, उनको आपको थोड़ा सा टारगेट करना है। और पहली बार में आपको ये नहीं सोचना है कि यार आ, मतलब बहुत अच्छे से उत्तर पहली बार में ही लिखने आ जाओ, ठीक है। वो समय के साथ इंप्रूव होगा, समय के साथ आप सिलेबस के अन्य टॉपिक्स से आपको उसका इंटरलिंकिंग करना और तमाम चीज़ें आप समय के साथ समझोगे। पहले आपको कोशिश करनी है कि आपको लिखना शुरू कर देना है, ठीक है, क्योंकि क्या नाम है, कलम उठाना अपने आप में बहुत बड़ी मतलब समस्या होती है और कई विद्यार्थी बहुत पढ़ते हैं, वाकई बहुत पढ़ते हैं, लेकिन ना टेस्ट लगाते हैं ना कलम लग, उठाते हैं। ये दोनों ही चीज़ें उनको नुकसान पहुंचाने वाली होती हैं, क्योंकि अंततः सिलेक्शन कैसे होगा, लिखने से ही, ठीक है। तो पहली रीडिंग हो गई एनसीईआरटी की कंप्लीट, उसके बाद आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। जैसे अगर आप खुद से प्रैक्टिस नहीं कर पा रहे हो तो एक दो महीना चार महीना जैसा आपको उचित लगे, ठीक है। तो हमारा एक एनसीईआरटी, बेसिक एनसीईआरटी का आंसर राइटिंग बैच चलता है, उसमें एनसीईआरटी से रिलेटेड टॉपिक डायरेक्ट पूछ करके उसकी उस पर उत्तर लिखवाने पे फोकस किया जाता है, ठीक है। तो आप उसको ज्वाइन कर सकते हो। बात करते हैं जब ये पहला बार कंप्लीट हो गया, ठीक है, अब हमको क्या करना है, आगे जो मैंने आपको बोला था कि ट्वेल्थ की एनसीईआरटी नहीं पढ़नी है, तो ट्वेल्थ की एनसीईआरटी जैसे उसमें बजटिंग हो गई और तमाम चीज़ें हो गई, वो आपको कैसे कंप्लीट करना है, तो कुमार अमित सर के नोट्स, ठीक है, कुमार अमित सर के नोट्स ये पूरे पंद्रह टॉपिक्स में आपको एक सौ सत्तर अठहत्तर पेज में मिल जाएंगे। जब आप एनसीईआरटी आपकी कॉन्सेप्ट क्लियर कर देगा तो कुमार अमित सर के नोट्स जो करेंट से रिलेट कर, रिलेट करके जो टॉपिक्स हैं, जैसे फेडरल रिजर्व ने अपनी ब्याज दरें कम की तो भारत में क्या इन्वेस्टमेंट पर क्या प्रभाव पड़ा, एफआईआई क्या होती है, एफडीआई क्या होती है, तमाम चीज़ें आपको जितने भी करंट से रिलेटेड कॉन्सेप्ट हैं, कृषि क्षेत्र में क्या नया चल रहा है, तो अर्थव्यवस्था के जितने क्षेत्र हैं, कृषि, उद्योग, इन्वेस्टमेंट मॉडल क्या होंगे, ये सारे आपको एकदम क्रिस्प फॉर्मेट में कुमार अमित सर के नोट में देखने को मिलेगा। तो एनसीईआरटी का आप चाहे आ, मतलब एनसीईआरटी तो कंप्लीट करना ही करना है, लेकिन इसके बाद चाहे आप रमेश सिंह पढ़िए, चाहे इधर उधर की बुक पढ़िए, उससे बढ़िया मैं आपको सजेस्ट करूंगा कुमार अमित सर का नोट वर्ड बेस्ड है, ठीक है।
कुमार अमित सर के नोट्स आपने कंप्लीट कर लिए, ठीक है। तो पहली पहली हो गई एनसीईआरटी कंप्लीट किया, इस पर आंसर राइटिंग की, फिर कुमार अमित सर के नोट्स उठा लिए। कुमार अमित सर के नोट्स उठाने के साथ ही जैसे मान लो आप उसमें इन्वेस्टमेंट मॉडल पढ़ रहे हो, तो अब देखो इन्वेस्टमेंट मॉडल, तो अब आपको पीवाईक्यू भी साथ लेकर के चलना है। पीवाईक्यू में देखो कि आपको उसमें क्या क्या चीज़ें पूछी गई हैं, इसके पहले क्या क्या चीज़ें पूछी गई हैं, कैसे चीज़ें पूछी गई हैं। तो आपने देखा होगा अगर पीवाईक्यू आप चाहे प्री की बात करो या मेंस की बात करो, ये सारे पीवाईक्यू करंट से रिलेट रिलेशन करके पूछी गई है। तो कुमार अमित सर के नोट्स के साथ साथ आपको क्या करना है, मंथली मैगजीन, कोई भी मंथली मैगजीन जैसे आप विजन की उठा सकते हैं, हमारी UPSC हिंदी की चल रही है वो उठा सकते हैं। अब इसमें अर्थव्यवस्था के क्या क्या टॉपिक्स हैं, कैसे इनको इंट्रोड्यूस कराया गया है, क्या क्या इस पर प्रभाव होंगे, तो वो आपकी एक कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी को और ज़्यादा इन्हेंस करेगा, ठीक है। तो क्या करना है, पहले राउंड में एनसीईआरटी, दूसरे राउंड में कुमार अमित सर के नोट्स और पीवाईक्यू। पीवाईक्यू जब पढ़ेंगे तो साथ साथ मंथली मैगजीन के थ्रू भी इसको कवर करेंगे, ठीक है। अब पीवाईक्यू जब हम पढ़ रहे हैं, ठीक है, तो पीवाईक्यू जैसे मेरा कंप्लीट होता है, अब हमको क्या ज्वाइन कर लेना है, एक टेस्ट सीरीज, ठीक है। टेस्ट सीरीज जैसे आप मान लीजिए सपोज करिए कि आपने UPSC हिंदी की टेस्ट सीरीज ज्वाइन की, UPSC के लिए, बीपीएससी के लिए या किसी भी सब्जेक्ट, किसी भी मतलब परीक्षा के लिए। अब उसमें आपको स्टार्टिंग में जो पार्ट टेस्ट होते हैं वो 20 से 25 दिन आपको समय देंगे। तो जैसे मान लो मान लो आपका इकोनॉमिक्स का टेस्ट है तो आपको 20 दिन का समय मिल जाएगा। अब उस 20 दिन में फिर से आपको एनसीईआरटी पढ़नी है, कुमार अमित सर के नोट्स पढ़ने हैं और जा करके वो टेस्ट लगा लेना है। टेस्ट लगा करके दो घंटे में प्रॉपर प्रैक्टिस करके जब आप वहाँ से टेस्ट दे करके निकलोगे तो आपको उसकी उत्तर की मिल जाएगी। आंसर की के साथ मिलाना है, प्रॉपर बैठ के एक एक क्वेश्चन पे थोड़ा सा अपना दिमाग खपाना है कि क्या सोच करके अटेम्प्ट किया था गलत हो गए, क्या सोच करके अटेम्प्ट किया था सही हुआ है, तो वही सोच करके आपको वहाँ पे भी अटेम्प्ट करना है। गलतियों के शॉर्ट नोट्स बनाने हैं और इसी समय आपको क्या करना है, उसी समय जैसे मान लो रेपो रेट पे प्रश्न है, रिवर्स रेपो रेट पे प्रश्न है, ठीक है, ये C R C R R पे प्रश्न है, तमाम चीज़ें जितने भी कॉन्सेप्चुअल हैं, ठीक है, जैसे लाफर कर्व क्या हो गया है ना, तमाम कौन से कर्व हैं इकोनॉमिक्स से रिलेटेड, ठीक है, तो इन सबसे रिलेटेड आपको शॉर्ट नोट्स उसी टेस्ट सीरीज में, क्योंकि जब टेस्ट सीरीज आप ज्वाइन करोगे तो उसमें ये सारे क्वेश्चंस रहते हैं। पार्ट टेस्ट में अमूमन हर टेस्ट टेस्ट मतलब हर कोचिंग ये टेस्ट आपको, ये टॉपिक्स आपको जरूर पूछेगी। रिकार्डो समतुल्यता क्या हो गया, ठीक है, जैसे अभी हम लोगों ने इस पर क्वेश्चन बनाया हुआ था, तो ऐसे आपको सारे बेसिक कॉन्सेप्ट जो है पार्ट टेस्ट में आपको मिल जाएंगे। उनका क्या करना है, अब आपको शॉर्ट नोट्स बनाना है। और फिर जब आपको अब जब भी पढ़ना है तो अपने इसी नोट से पढ़ना है, ना कि एनसीईआरटी, ना कि कुमार अमित सर के नोट्स, कुछ नहीं, ठीक है। कॉन्सेप्ट में अगर कभी क्लैरिटी हमको कोचिंग के डिस्क्रिप्शन से नहीं मिलेगी, कोचिंग की व्याख्या से नहीं मिलेगी, तब हम वहाँ पर जाके उस केवल उस टॉपिक्स को देखेंगे जिसमें कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी नहीं है। बाकी अब हमको टोटल टोटल किस पे रिलाई करना है, कोचिंग के ये मतलब जो व्याख्याएँ हैं उस पर और उसका अपना बना करके शॉर्ट नोट्स उस पर ठीक है। तो सारे शॉर्ट नोट्स आपने जितने भी अर्थव्यवस्था से रिलेटेड टॉपिक्स जो भी कॉन्सेप्ट है उसके शॉर्ट नोट्स बना लिए, उसको सवेरे उठ करके बार बार रिवाइज करना है, ठीक है, क्योंकि रिवीजन जिसका जितना रिवीजन होगा वही फर्स्ट डिवीजन होगा। तो सवेरे बैठकर उसको रिवाइज करना है। अगली बार जब भी आपको इकोनॉमिक्स का, जैसे पार्ट टेस्ट के बाद फिर आएगा एक रिवीजन टेस्ट, तो रिवीजन टेस्ट में आपको क्या करना है, कुमार अमित सर के नोट्स दो से तीन घंटे, ठीक है, क्योंकि आप कई बार पढ़ चुके हो अब तक, तो दो से तीन घंटे चार घंटे में उसको जल्दी जल्दी घुमाना है। प्लस अपने जो ये शॉर्ट नोट्स बना रखे थे इसको दो तीन बार चार बार, क्योंकि उसमें भी आठ दस दिन का समय मिलेगा, तो दो चार दिन पाँच दिन लगातार खूब घुमा घुमा कर घुमा घुमा करके उसको फिर से अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करना है, ठीक है। तो दोबारा वो टेस्ट दिया, उसमें जो गलत हो रहा है उसके शॉर्ट नोट्स बनाए और फिर से उसको रिवाइज किया, तो short notes revision short notes revision ये चलेगा। इसी समय आपको मेंस में भी एक दो क्वेश्चन डेली, जैसे सृजन आप ज्वाइन कर सकते हो या ओपन में भी हमारा चल रहा है आप उसको ज्वाइन कर सकते हो, उसमें भी आंसर राइटिंग पे अपने फोकस कर देना है, ठीक है, क्योंकि अगर आप प्रीलिम्स परीक्षा के पहले आंसर राइटिंग नहीं करोगे तो उन लोग से पीछे रह जाओगे जो लोग आंसर राइटिंग कर रहे हैं। आंसर राइटिंग का सबसे बड़ा फ़ायदा क्या होता है, आपको धीरे धीरे सिलेबस की इंटरलिंकिंग करने आ जाएगी। जैसे अर्थव्यवस्था का मैंने बताया था ना, अर्थव्यवस्था का इतिहास पे क्या, इतिहास का अर्थव्यवस्था पे क्या प्रभाव पड़ा, इतिहास का भूगोल पे क्या प्रभाव पड़ा, भूगोल का अर्थव्यवस्था पे क्या प्रभाव पड़ा, तो हर सब्जेक्ट अपने आप से कोरिलेट करते हैं। तो ये धीरे धीरे इंटरलिंकिंग, जैसे हम लोगों ने इसको ध्रुव बैच में प्रॉपर कवर किया हुआ है, तो उसके माध्यम से आपको इंटरलिंकिंग समझ में आ जाएगा जब आप मेंस का आंसर राइटिंग करोगे। और यही वो समय है जब आपको टॉपर्स कॉपी देखनी स्टार्ट कर देनी चाहिए, ठीक है। जब आप ऐसे करने लगोगे धीरे धीरे अप्रैल मार्च मतलब फरवरी का समय आ जाएगा, उस समय की बजट वगैरह आ चुकी रहेगी, तो करंट और जो बजट ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, क्योंकि इकोनॉमिक्स से रिलेटेड जो क्वेश्चन होते हैं वो करंट ओरिएंटेड होते हैं और बजट वगैरह इकोनॉमिक सर्वे वगैरह से डायरेक्ट डायरेक्ट क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना रहती है। तब आपको क्या करना है, उस समय बजट को बहुत अच्छे तरीके से देखना है, ठीक है। जैसे अभी हम लोग वीडियो इस साल का ही बजट हम लोगों ने वीडियो के माध्यम से कंप्लीट किया, तो उसको देख करके वहाँ से शॉर्ट नोट्स बना लेना है, उसके की पॉइंट्स आपको याद कर लेने हैं, की पॉइंट्स फिर वही अपना जो शॉर्ट नोट्स बनाया था वहाँ जा करके नोट कर लेना है। और फिर इस समय आपका ये समय रहेगा कि जब आप पूरे चीज़ों को, एन सी ई आर टी आपने पढ़ी, कुमार अमित सर का नोट्स पढ़ा, पी वाई क्यू पढ़ा, टॉपर्स कॉपी देखी, पूरे चीज़ों को समराइज़ करनी है, ठीक है, समराइज़ करनी है। साथ ही साथ एक चीज़ जो मैं भूल गया था वो ये कि एन सी ई आर टी के बाद जब कुमार अमित सर का नोट्स स्टार्ट करेंगे तब आपको मंथली मैगजीन भी स्टार्ट कर देनी पड़ेगी, ठीक है। मंथली मैगजीन क्यों स्टार्ट करनी पड़ेगी? मंथली मैगजीन जैसे जैसे आप लगाएंगे वैसे वैसे कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी आपके अंदर और अच्छी से आने लगेगी, ठीक है। तो कोई भी मंथली मैगजीन आप उठा सकते हो मार्केट में जो भी अवेलेबल है, जैसे विजन की है, दृष्टि की है, UPSC हिंदी की है, तो आप कोई भी मंथली मैगजीन उठाओ और डायरेक्ट इसको क्या करो, पढ़ना स्टार्ट कर दो, ठीक है। लेकिन कब पढ़ना है, एनसीईआरटी कंप्लीट करने के बाद, कुमार अमित सर के नोट्स करने के बाद, ठीक है। तो ये कुछ सोर्सेस थे, ठीक है। अगर मैं अंतिम में सोर्सेस को समराइज़ करूं तो एनसीईआरटी नाइन्थ टेंथ इलेवंथ की पढ़नी है, कुमार अमित सर के नोट्स पढ़ने हैं, पीवाईक्यू आपको साथ रखना है, प्री और मेंस दोनों का, ठीक है। करंट से रिलेटेड बात करें तो जब आप कुमार अमित सर के नोट्स कंप्लीट कर लो तो मंथली मैगजीन स्टार्ट कर दो। मंथली मैगजीन के साथ साथ आपको क्या करना है, जो टॉपर्स कॉपी है, जो बजट है, जो भी करंट से रिलेटेड चीज़ें हैं, वो आपको एक साथ अपने दिमाग में बैठाने के लिए उसके शॉर्ट नोट्स बना करके रखना है। बेसिकली अर्थव्यवस्था एक ऐसा सब्जेक्ट है जो कि आपको बेसिक अंडरस्टैंडिंग के साथ साथ कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी की भी मांग करता है, ठीक है। अर्थव्यवस्था में कुछ भी हो रहा है तो उसका कुछ ना कुछ प्रभाव होगा, ठीक है। जैसे महंगाई, तो मुद्रा स्फीति, मुद्रा स्फीति क्यों है, क्या कारण है उसके पीछे, ये मेंस का सब्जेक्ट हो गया। लेकिन उसके पीछे आ, सरकार की क्या पॉलिसी रही है, जैसे आ, एफ, आ, जो फॉर, जो फेडरल रिजर्व है उसने ब्याज दर की, ब्याज दर की कीमतें घटाई, तो भारत में उसकी महंगाई पे क्या प्रभाव पड़ेगा, डॉलर्स और रुपए की कीमतों में क्या प्रभाव पड़ेगा, भारत से जो आयात निर्यात हो रहा है इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, ये आपको बैठ करके उसमें कॉन्सेप्ट जब आपका क्लियर रहेगा तब ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आएंगी, ठीक है। तो ये वीडियो कैसा लगा पहले तो कमेंट करके बताइएगा। नेक्स्ट आप किस टॉपिक्स पे वीडियो चाहते हैं उस पर भी कमेंट करिएगा, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद।